दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही कमाल की नोवेल को डिस्कस करने जा रहे हैं जो आपके बहुत सारे एग्जाम्स में काम आने वाली है। इस नोवेल का नाम है अ पैसेज to india. इसको लिखा था एडवर्ड मॉर्गन फ्रॉस्टर ने, जिनको हम शॉर्ट में E.M. Forster भी बोलते हैं। ये दोस्तों उस वक्त की कहानी है जब इंडिया में ब्रिटिश राज चल रहा था और हमारे राइटर E.M. Forster खुद 1912-13 में इंडिया का दौरा करने के लिए आए थे। अब इस नोवेल को पढ़ते वक्त दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों। सबसे पहले तो इस नोवेल का टाइटल कहां से उठाया गया है। एक बहुत ही फेमस अमेरिकन पोएट थे वॉल्ट विटमन, उनका एक बहुत ही फेमस कलेक्शन है लीव्स ऑफ ग्रास, तो उस कलेक्शन से इस टाइटल को उठाया गया है। किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरा ये कि ये नोवेल किसको डेडिकेट की गई है। ये नोवेल एक फ्रेंड थे E.M. Forster के, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर सर सैयद रोश महमूद खान, उनको डेडिकेट की गई है ये नोवेल। वो इनके फ्रेंड थे दोस्त, उनको ये नोवेल डेडिकेट की गई है। तो ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि ये नोवेल किसको डेडिकेट की गई है। ये नोवेल मैं आपको ऐसे सुनाऊंगा दोस्तों, ऐसे सुनाऊंगा जैसे आपकी आंखों के सामने कोई फिल्म चल रही है। 40 मिनट की ये वीडियो होगी, लेकिन आपको इस वीडियो के एंड में मजा आ जाएगा। मैं इस वीडियो के एंड में आपसे मिलता हूं। चलिए नोवेल शुरू करते हैं।
चंद्रपुर इंडिया की एक ऐसी सिटी जिसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है। एक छोटी सी गंदी बदसूरत सी गंगा किनारे बसी हुई सिटी, जिसे देखकर ऐसे लगता है जैसे यहाँ सब कुछ कीचड़ से बना हुआ होगा। ये उस वक्त की बात है जब इंडिया में ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे, ब्रिटिशर्स का राज था। तो ब्रिटिशर्स ने अपने रहने के लिए बिल्डिंग्स इस सिटी से थोड़ा हटकर रेलवे स्टेशन के पास बनवा रखी थी। वहां पर हॉस्पिटल और सिविल स्टेशन से। ब्रिटिशर्स की इतनी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स से ये चंद्रपुर सिटी बहुत ही खूबसूरत रोमांटिक टाइप की सिटी लगती थी, क्योंकि ये सिटी की हरियाली इस सिटी की बदसूरती को छुपा लेती थी। ब्रिटिशर्स भी यहाँ पर आए थे ये सब सोचकर, या फिर यहाँ पर आते हैं ये सब सोचकर कि ये एक रोमांटिक चार्मिंग टाइप की जगह होगी, लेकिन इस सिटी में रहने के बाद में उनकी गलतफहमी दूर हो जाती है जब वो यहाँ पर रहते हैं। इस गंदी सी सिटी और ब्रिटिशर्स की साफ सुथरी बिल्डिंगों में बस एक ही चीज़ कॉमन है, ये साफ खुला आसमान, जिसे ये दोनों बांटते हैं, शेयर करते हैं, ये गंदी सिटी और ये बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स। हम कह सकते हैं कि ये खुला आसमान एक तरह से यहाँ का राजा है इस सिटी का, जो ये डिसाइड करता है कि कब यहाँ पर गर्मी पड़ेगी और कब बरसात होगी। इस सिटी में मालाबार केव्स हैं, मालाबार की गुफाएं जो बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत ही खूबसूरत एक्स्ट्राऑर्डिनरी गुफाएं हैं। अब इसी सिटी में एक मुस्लिम डॉक्टर है अजीज नाम का। अजीज जो अपनी बाइक पर बैठा अपने दोस्त हमीदुल्ला के घर पर पहुंचा। ये यहाँ पर पहुंचने में लेट हो गया है। वहाँ पहले से मौजूद थे महमूद अली नाम के एक आदमी, जो आपस में दोनों जने बात कर रहे थे, हमीदुल्ला और महमूद, की चर्चा किस बात पर हो रही थी कि क्या ऐसा पॉसिबल है कि एक अंग्रेज और एक इंडियन दोस्त हो सकते हैं। महमूद अली बोला नहीं, कि इंग्लिश लोग कभी भी इंडियंस को अपना दोस्त नहीं मानेंगे।
जबकि हमीदुल्ला साहब पढ़े हुए थे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, वहाँ पर इनके काफ़ी दोस्त थे, अंग्रेज़ दोस्त थे। तो वो ऐसे बोलते हैं कि इंडिया का तो पता नहीं, लेकिन ब्रिटेन में, इंग्लैंड में शायद वो दोस्त बन सकते हैं, इंडिया में नहीं। महमूद अली बोला कि नहीं भाईजान, ये लोग रेसिस्ट टाइप के होते हैं। तो हमीदुल्ला बोला हाँ ये रेसिस्ट है, मैंने कब मना किया, लेकिन तब तक जब तक ये इंडिया के अंदर है। हम लोग अगर अंग्रेज़ों से ज़्यादा घुलेंगे मिलेंगे तो अंग्रेज़ों को लगेगा कि हम उन्हें बिगाड़ रहे हैं। अब मुझे देख लो यार, मैं इंग्लैंड में पढ़ा हुआ हूँ, इंग्लैंड में मेरे अच्छे अच्छे दोस्त थे, बहुत अच्छे अच्छे दोस्त थे। तो यहाँ पर अजीज़ बोला कि क्या फ़र्क पड़ता है, मैं तो इन बातों को इग्नोर करता हूँ। इन तीनों में इसी बात को लेकर आर्ग्यूमेंट होने लगा। मैं आपको बता दूँ, ये डॉक्टर अजीज़ जो है, इसकी वाइफ की डेथ हो चुकी है और इसने कभी भी लाइफ में दूसरी शादी नहीं की, ना ये करना चाहता है। ये खुश है अपने तीन बच्चों के साथ और ये कभी कभार अक्सर अपनी सास के घर भी जाता है, मदर इन लॉ के घर पे। इसके बाद अजीज़ वहाँ बैठकर अपनी पोइट्री सबको सुनाने लगा। पोइट्री सुनकर इन लोगों को एक बार के लिए लगा कि इंडिया यूनाइटेड है। तभी अचानक एक नौकर आकर बोलता है अजीज़ को कि आपको मेजर कैलेंडर ने बुलाया है। अब अजीज़ ना चाहते हुए भी उसको जाना पड़ता है। अपने, उसने अपने बंगले पर बुलाया, पता नहीं क्यों बुलवाया है। तो बाइक उठाई, जाने लगा, लेकिन रास्ते में टायर फट गया बाइक का, तो तांगा करवा लिया। और रास्ते भर वो जिस गली से गुजरा उस गली का नाम किसी ना किसी ब्रिटिश जनरल के नाम पर रखा गया था। एक बार को तो इसको ऐसा लगा जैसे ब्रिटिशर्स ने हमारे पूरे देश के ऊपर एक जाल सा फेंक दिया है। मेजर कैलेंडर के घर पहुंचते ही नौकर से इसकी बहस हो गई, बाहर खड़े नौकर से इसकी बहस हो गई और मेजर कैलेंडर उस वक्त निकल चुके थे और मेजर कैलेंडर की बीवी इसका तांगा लेकर चली गई। ऐसा ही करते हैं ब्रिटिशर्स इंडियंस के साथ में, ऐसा ही बिहेव करते हैं। अब ये घर की तरफ पैदल पैदल लौटने लगा, चलते चलते थक गया और एक मस्जिद में बैठकर रेस्ट करने लगा। अब ये इसकी सबसे फेवरेट मस्जिद है। इसका आर्किटेक्चर, इसकी ब्यूटी इसको बहुत पसंद आई और ऊपर से चांद की रोशनी जो पड़ रही थी वो इस मस्जिद को और ज़्यादा खूबसूरत बना रही थी। इसका सपना है कि एक दिन ये खुद की मस्जिद बनाएगा, मतलब खुद से एक मस्जिद तैयार करेगा, एक रिलीजियस काम करेगा और जो कब्र होगी उसके ऊपर पोएट्री ये खुद लिखेगा। लेकिन तभी इसने क्या नोटिस किया कि मस्जिद में एक अंग्रेज औरत भी आ चुकी थी। पता नहीं क्यों उस औरत को देखकर इसे गुस्सा आ गया। वैसे अंग्रेजों पर इसको गुस्सा तो था ही, तो औरत को देखकर गुस्सा आ गया कि ये लोग मस्जिद में भी घुसा है, मस्जिद को भी नहीं छोड़ा, ये कोई गुफाएं नहीं है जो जांच पड़ताल करने यहाँ पर ये आई है। तो ये उस पर चिल्लाने लगा, लेकिन वो अंग्रेज औरत बोली कि मैं जानती हूँ ये रिलीजियस प्लेस है और मैं जूते उतार के आई हूँ। देखिए, मुझे पता है इंडिया, इंडिया के अंदर रिलीजियस प्लेसेस के अंदर जूते पहनकर नहीं आया जाता। अजीज़ ये देखकर शांत सा हुआ। उसको पता नहीं क्यों उस लेडी का बिहेवियर अच्छा सा लगा।
इस औरत का नाम है मिसेस मूर। ये औरत बूढ़ी सी है, थोड़ी सी लाइट पड़ी तो पता चला ये बूढ़ी सी औरत है। अज़ीज़ ने अपने बिहेवियर के लिए माफ़ी मांगी। ये औरत नई नई इंडिया में आई है, इसको ऐसा लगा क्योंकि ये इतने अच्छे से बात कर रही है। आमतौर पर यहाँ पर अंग्रेज़ जो हैं वो इतने अच्छे से बात करते नहीं हैं। यहाँ पर इस औरत मिसेस मूर का बेटा रॉनी इस सिटी का मजिस्ट्रेट है। तो मजिस्ट्रेट की माँ से अज़ीज़ मुँह लग गया। इस लेडी मिसेस मूर का हस्बैंड गुजर चुका है। अज़ीज़ बोला, मेरी भी सेम सी सिचुएशन है, मेरी वाइफ की डेथ हो चुकी है, मेरे तीन बच्चे हैं। तो वो लेडी बोलती है, मेरे भी तीन बच्चे हैं। तो पता नहीं क्यों इसका बिहेवियर इतना अच्छा लगा कि एक जुड़ाव सा हो गया इस औरत से इसको। सारे अंग्रेज़ एक जैसे नहीं होते, ऐसा समझने लगा ये। मिसेस मूर को बताने लगा कि मैडम हमारे यहाँ पर ब्रिटिशर्स इंडियन से अच्छा बिहेव नहीं करते। मिसेस मूर बोली कि नहीं, मैं तो लोगों से मिलकर उन्हें जज करती हूँ। ऐसे ही बातें करते करते अजीज़ ने मिसेस मूर को उस क्लब में छोड़ दिया जहाँ वो अभी रुकी हुई थी। मिसेस मूर ने अजीज़ को गुड बाय किया, इसके बाद वो गई अंदर क्लब के अंदर। वहाँ जाकर एक लड़की से ये मिली, एडला। ये एडला वो लड़की है, एक जवान सी लड़की है जो मिसेस मूर के साथ में इंडिया देखने आई है इंग्लैंड से, क्योंकि ये दोनों औरतें रियल इंडिया देखना चाहती हैं। खास करके ये एडला, ये तो बोलती है कि मैं रियल इंडिया देखने जा रही हूँ, लेकिन अभी तक इन दोनों को इतना बुरा लग रहा है क्योंकि जब से ये आई हैं रियल इंडिया देखने की बजाय ये पार्टीज़ में ही घूम रही है, ब्रिटिशर्स से ही मिल रही है, और अभी तक ये रियल इंडिया नहीं देख पाई है। इनकी एक्सपेक्टेशंस ख़त्म हो गई जब ये इंग्लैंड से यहाँ पर जो सपने सजाए आई थी रियल इंडिया देखने की, जो अभी इनको देखने को नहीं मिल रहा है। तो वहीं पर chief administrative officer mister Turton यहाँ पर आते हैं और इनको शराब ऑफ़र करने लगते हैं इन लेडीज़ को। तो मिसेस मूर के बेटे रॉनी की वो तारीफ़ करने लगते हैं कि आपका बेटा तो ऐसा है, आपका बेटा तो वैसा है, लेकिन मिसेस मूर विश्वास नहीं करती कि रियली, मतलब अपनी माँ को, एक माँ को अपने बेटे पे विश्वास नहीं हो रहा है कि वाकई वो ऐसा है। तो ये एडेला यहाँ पर फिर से अपनी डिमांड रखती है कि मुझे रियल इंडिया देखना है। तो वहीं पर पास से गवर्नमेंट कॉलेज के प्रिंसिपल मिस्टर सीरिल फील्डिंग निकल रहे थे। उन्होंने एडेला को ये रियल इंडिया देखने की बात सुन ली और उन्होंने कहा, सजेशन दिया कि मैडम आप रियल इंडिया देखना चाह रही हैं, उससे पहले इंडियन से तो मिल लो। लेकिन क्लब के लोग एडेला को मना करने लगे कि इंडियंस से थोड़ा बचकर रहना, ये लोग अच्छे नहीं होते, थोड़े क्रीपी टाइप के, डिसरिस्पेक्टफुल टाइप के होते हैं ये लोग। तो मिस्टर टर्टन बोले कि मैं एक ब्रिज पार्टी रखता हूँ, कुछ इंडियंस भी वहाँ पर आएँगे तो मिल लेना। लेकिन मिस्टर टर्टन किस टाइप के इंडियंस को बुलाएँगे एज अ गेस्ट? बहुत ही बड़े बड़े टाइप के।
ठीक है तो एक बड़ी ब्रिज पार्टी होने वाली है। अब ये रॉनी अपनी माँ मिसेस मूर और एडेला को लेकर घर जाने लगा। रास्ते में मिसेस मूर बोली कि मस्जिद में आज एक बहुत ही अच्छा यंग मैन मिला था। रॉनी ने कुछ भी रिएक्ट नहीं किया, उसने सोचा कोई अंग्रेज़ मिला होगा, लेकिन जब मिसेस मूर ने कहा कि वो इंडियन था तो रॉनी लाल पीला हो गया कि मम्मी ये इंडियन से बात मत किया करो, ये लोग क्रीपी होते हैं, ये अच्छे नहीं होते, ये रिस्पेक्ट करना नहीं जानते, जंगली टाइप के होते हैं। और घर पहुँचते पहुँचते अपनी माँ को पूरे रास्ते ये सुनाता रहा। मिसेस मिसेस मूर घर जाते ही अपने बेटे से बोलती है कि ऐसे बिना मिले लोगों को जज करना बंद कर दो बेटा। तो रॉनी बोला, मम्मी आप एडेला को अजीज़ के बारे में मत बताना प्लीज़, मैं नहीं चाहता कि एडेला को पता चले कि यहाँ पर इंडियंस को हम कैसे ट्रीट करते हैं वगैरह वगैरह। अब अगले दिन जैसा कि मिस्टर टर्टन ने वादा किया था, एक बड़ी सी ब्रिज पार्टी ऑर्गेनाइज की गई। कुछ इंडियंस को भी उस पार्टी में बुलवाया गया। इंडियंस को बड़ी हैरानी हुई कि हम लोगों को यहाँ पर क्यों बुलवाया जा रहा है। अब इस पार्टी में नवाब बहादुर नवाब बहादुर जैसे बड़े बड़े लोगों को बुलवाया गया था। मतलब इंडियंस भी ऐसे जो बड़ी बड़ी रॉयल फैमिलीज से हो। अब ये ब्रिज पार्टी ऐसा सोचकर रखी गई थी कि दो सोसाइटीज़, दो कल्चर मिलेंगे, पता चलेगा कि यहाँ पर क्या खास है, वहाँ पर क्या खास है, ऐसा करके। लेकिन यहाँ तो लोग इंडियंस को ये, इंडियंस का ये कहकर मजाक बनाने लगे, ये यूरोपियंस, कि ये इंडियंस जो हैं यूरोपियंस की तरह कपड़े पहनने की कोशिश करते हैं तो कैसे लगते हैं, ऐसे करके वो हंसने लगे। मिसेस मूर और एडेला सेटिस्फाई नहीं हुई इस पार्टी से कि यहाँ पर रियल इंडिया देखने को नहीं मिल रहा है। वहाँ उस पार्टी में मिस्टर फील्डिंग भी आए थे, मैंने आपको बताया था प्रिंसिपल साहब, जिन्होंने कहा था कि, कि कुछ इंडियंस से मिलो वगैरह वगैरह। वो इंडियंस से घुलने मिलने लगे, जो भी बड़े बड़े इंडियंस थे। उन्होंने इन दोनों को भी देखा, दोनों लेडीज़ को देखा और जाके इनसे बात की। बोले अगर आप चाहें तो मेरे घर पर आइए चाय पीने के लिए। एडेला तुरंत मान गई, क्योंकि उसे लग रहा था कि यहाँ इस पार्टी में इंडियंस का कुछ ज़्यादा ही मजाक बनाया जा रहा है। तो मिस्टर फील्डिंग बोले कि मेरे घर आओ कल चाय पीने के लिए, आपको कुछ इंडियंस से भी मिलवाता हूँ। तो एडेला बोली वैसे ये डॉक्टर अजीज़ कौन है? मिस्टर फील्डिंग बोले अच्छा अजीज़, हाँ मैं उसको भी बुलवा लूँगा, आइए तो सही आप कल दोनों। अब दोस्तों मैं यहाँ आपको एक और चीज़ बता दूं कि ये एडेला की शादी मिसेस मूर के बेटे इस रॉनी से होने वाली है। अब इसे डर लगने लगा है कि ये आदमी किस टाइप का है, मेरी शादी के बाद में मेरा फ्यूचर क्या होगा। ये नहीं चाहती थी कि ये रॉनी की तरह बड़ी बड़ी ब्रिटिश पार्टीज में भटकती रहे। मिसेस मूर तो समझती है कि अंग्रेज़ यहाँ के लोगों के साथ सही बिहेव नहीं करते, लेकिन रॉनी बोलता है कि अंग्रेज़ यहाँ पर शांति कायम करना चाहते हैं तो ऐसा बिहेवियर ज़रूरी है। मिसेस मूर बोलती है कि तुम लोग भगवान बनने की कोशिश मत करो। रॉनी समझता है कि इसकी माँ तो हो रही है बूढ़ी, तो आर्ग्यूमेंट्स में वैसे भी जीत नहीं सकते इनसे। अब वहाँ पर अजीज़, ये ब्रिज पार्टी में गया नहीं था, उसको इनवाइट किया गया था ब्रिज पार्टी में, क्योंकि ये मेजर कैलेंडर जैसे लोगों से, कैलेंडर जैसे लोग जो इसके सुपीरियर हैं, जो इससे ढंग से बात नहीं करते। तो अजीज़ एक सर्जन है, मेजर कैलेंडर से बहुत अच्छा सर्जन है, लेकिन ये इस पार्टी में नहीं गया क्योंकि इसको सारे अंग्रेज़ जो हैं कॉमिक फिगर्स लगते हैं। इसके अलावा जिस दिन ब्रिज पार्टी हुई थी उस दिन इसकी वाइफ की बरसी थी, एक साल हो गया था, और ये अपनी वाइफ से बहुत प्यार करता था, इसलिए इसने शादी नहीं की, मैंने आपको बताया था। अब इसे एक और इनविटेशन मिलता है मिस्टर फील्डिंग की तरफ से कि आओ भाई कल हमारे घर चाय पीने आओ, चाय शाय पर। अजीज़ को मिस्टर फील्डिंग का ये इनविटेशन देखकर काफ़ी अच्छा लगा। अरे प्रिंसिपल साहब ने बुलाया, तब तो जाना पड़ेगा, तो इस इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लेता। तो प्रिंसिपल साहब यानी कि मिस्टर फील्डिंग की एज उस वक्त 40 साल थी जब ये इंडिया आए थे। इनकी अच्छी खासी एज हो चुकी थी, मैच्योर आदमी है, बहुत सारी जगहों पर ये घूम चुके हैं, बहुत सारा एक्सपीरियंस इनके पास में है। अगर हम दूसरे अंग्रेज़ों से इनको कंपेयर करें तो इन्होंने अपनी पढ़ाई और अपना नज़रिया इंडियंस के लिए काफ़ी अच्छा रखा है। शुरू से ये पढ़ाई की तरफ ज़्यादा झुके हुए थे, इसलिए इनको principal as a principal promote कर दिया गया। इनको अपनी जॉब बहुत ही पसंद है। ये अंग्रेज़ हों या इंडियन, सबके साथ कंफर्टेबल फील करते हैं। बहुत ही अच्छा कैरेक्टर है इस कहानी में, लेकिन इनकी अपने अंग्रेज़ दोस्तों की बजाय इंडियंस से ज़्यादा पड़ती है। इनके दिमाग में कोई रेसिज्म नहीं है, ये भेदभाव नहीं करते, सबको इक्वल मानते हैं। और कई बार लोगों ने इनके इसी बिहेवियर के चलते इनकी बेइज्जती करने की भी कोशिश की इनके अपने लोगों ने, लेकिन ये मौका ही नहीं देते किसी कि सामने वाला इनकी बेइज्जती करके खुश हो सके। अब अजीज़ पहुंचा मिस्टर फील्डिंग के घर पर टी पार्टी के लिए। उस वक्त मिस्टर फील्डिंग कपड़े पहन रहे थे। बोले आओ अजीज़, अपना ही घर समझो। अजीज़ को बड़ी खुशी हुई। ये दोनों एक दूसरे से कभी मिले तो नहीं थे, लेकिन एक दूसरे के बारे में सुना बहुत था। ये दोनों ऐसे बातें करने लगे जैसे सालों पुराने बिछड़े हुए दोस्त हों। अब जब चाय चाय शुरू हुई, इस अजीज़ ने मिस्टर मूर को पहचान लिया कि इनसे मैं मस्जिद में मिला था, लेकिन मिस्टर फील्डिंग से अकेला बातें करना चाहता था ये, इतने सारे गेस्ट आ गए, ये इसको अच्छा नहीं लगा। ठीक है, ये बहुत ही सेंसिटिव और इमोशनल टाइप का आदमी है। तभी इसकी नज़र पड़ती है एडेला पर, जो बहुत ही खूबसूरत और अट्रैक्टिव लेडी थी पार्टी में मौजूद। अजीज़ इनसे भी कंफर्टेबल होकर बात करने लगा। अजीज़ ने इन दोनों लेडीज़ को अपने घर आने के लिए इनवाइट किया। इसने सोचा कि मना कर देंगी, लेकिन वो दोनों मान गई। अब ये फंस गया कि क्या करें, घर तो है एकदम छोटा सा गंदा सा इसका। बात पलटते हुए उसने कहा कि इस कमरे का आर्किटेक्चर देखो कितना अच्छा है। वो तरह तरह की बातें कर रहा था।
अंग्रेज़ इसे ध्यान से सुन रहे थे। मिस्टर फील्डिंग जानते थे ये काफ़ी सारी गलत बातें भी कर रहा है मतलब कि इसको इन्फॉर्मेशन इतनी नहीं है, लेकिन वो बीच में कुछ नहीं बोले। एडेला तो इससे बहुत इंप्रेस होने लगी कि ये मुझे दिखाएगा रियल इंडिया। तभी वहाँ पर मिस्टर फील्डिंग के चौथे गेस्ट प्रोफेसर गोडबोले, जो कि एक हिंदू ब्राह्मण हैं, वो आए। उन्होंने इन अंग्रेज़ों और मुस्लिम से दूरी बनाई। वो अपर कास्ट के हैं इसलिए। मिसेस मूर और मिस्टर फील्डिंग, ये दोनों तो चले गए कॉलेज के ग्राउंड्स देखने के लिए। यहाँ पर अजीज़, एडेला और गोडबोले यहीं पर बैठे रहे। फिर एडेला बोली कि मैं तुम्हारा घर ज़रूर देखना चाहूँगी। अजीज़ हड़बड़ा गया और बोला, आपको अगर देखनी है तो माराबार की केव्स देखो ना, मेरा क्या घर देखोगे? तो एडेला ये सुनकर एक्साइटेड हो गई, क्योंकि उसने इन केव्स के बारे में सुना बहुत कुछ था। अजीज़ तो क्या समझता, क्योंकि उसने खुद भी ये केव्स नहीं देखी थी। तो प्रोफेसर गोडबोले को ये बात पता चली कि यार कैसा आदमी है यार तू, तूने इस एरिया में रह करके कभी माराबार की केव्स नहीं देखी। इन सब की बातें हो रही थी तभी यहाँ पर रोनी आ गया। उसने देखा कि एडेला दो इंडियंस के साथ में अकेली बैठी हुई है। उसने इंडियंस पर तो ध्यान नहीं दिया। तभी मिस्टर फील्डिंग आए तो उनके पास जाके रोनी उनको साइड में ले जाकर बोला, आपने एडेला को इन दो इंडियंस के साथ में क्यों छोड़ा? फील्डिंग बोला, क्यों, क्या परेशानी हो गई? लेकिन इस एडेला को रोनी का ये बिहेवियर पसंद नहीं आया कि ये इंडियंस से किस तरह से बिहेव कर रहा है। इंडियंस है, कोई जानवर थोड़ी है। अब इस रोनी को पता चला कि अजीज़ इन्हें माराबार की केव्स दिखाने लेके जा रहा है, माराबार की केव दिखाने के लिए बुलाया है। तो ये अपनी माँ और एडेला को रोकने लगा कि आप लोग नहीं जाओगी। एडेला गुस्सा हो गई और बोली, रोनी मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी। अब रोनी ये चीज़ सुनकर बहुत हर्ट हुआ, लेकिन फिर भी वो काम रहा, वो ज़्यादा चिल्लाया नहीं। आगे इस मैटर में वो बात करना नहीं चाहती थी, लेकिन थोड़ी देर बाद जब रोनी ने उसे घर छोड़ दिया तो वो मान गई। बोली, रोनी मैं उस वक्त गुस्सा थी, मैं तुमसे शादी करूंगी। इसके बाद सब अपने अपने घर चले गए, अजीज़ भी अपने घर आ गया। लेकिन अभी भी अजीज़ को इतने दिन हो गए उस टी पार्टी से आए हुए, अभी भी उसे टी पार्टी की याद आ रही थी। उसकी इच्छा थी वो मिस्टर फील्डिंग से वापस मिले। मिस्टर फील्डिंग बहुत ही अच्छे बिहेवियर के आदमी हैं। तो इसकी तबीयत थोड़ी सी बिगड़ गई। इसके कुछ दोस्त वगैरह इससे मिलने आए थे। गर्मी का सीज़न था, सूरज आग उगल रहा था, आग। राइटर यहाँ पर बार बार, कई बार इंडिया के गर्म एनवायरनमेंट के बारे में, यहाँ की पॉलिटिक्स के बारे में बताते हैं। अब ये प्रिंसिपल साहब मिस्टर फील्डिंग, जब इनकी दूसरी बार अजीज़ से मुलाकात हुई तो इनकी दोस्ती बढ़ने लगी। अजीज़ ने उन्हें अपनी गुजरी हुई बीवी के बारे में बताया और उसकी तस्वीर भी दिखाई। अजीज़ ये तस्वीर किसी भी अंग्रेज़ को नहीं दिखाता था, अंग्रेज़ को तो बिल्कुल भी नहीं दिखाता था। मिस्टर फील्डिंग पहले अंग्रेज़ थे जिन, जिनको इसने वो तस्वीर दिखाई थी। उन्हें काफ़ी अच्छा लगा। अजीज़ बोला, मिस्टर फील्डिंग मुझे आपका ये बिहेवियर बहुत अच्छा लगता है, आप सबको भाई जैसा समझते हैं। अजीज़ ने फिर मिस्टर फील्डिंग से पूछा कि आपने शादी क्यों नहीं की? तो मिस्टर फील्डिंग बोले, मेरी इंगेजमेंट तो हुई थी लेकिन बाद में मैंने शादी नहीं की, और शादी और बच्चों का मुझे कोई ख़ास शौक़ भी नहीं है, मेरी इच्छा भी नहीं है। तो अजीज़ यहाँ पर मजाक मजाक में बोला, तो फिर आप एडेला से शादी कर लो ना। तो मिस्टर फील्डिंग बोले, ना बाबा, एडेला से मेरी शादी नहीं हो सकती। वो इंडिया को ऐसे देखने आई है जैसे कोई स्कूल कॉलेज की क्लास चल रही है, लेक्चर चल रहा है।
और उसकी तो पहले से ही रॉनी से एंगेजमेंट हो चुकी है, तुमको पता होगा। ऐसे ही अजीज़ और फील्डिंग में बात, बहुत सारी बातें हुई। इसके बाद मिस्टर फील्डिंग चले गए। इन दोनों की दोस्ती एक तरह से भाईचारे में बदल चुकी थी। अब राइटर इंडिया की ज्योग्राफी बताते हैं, फिर बताते हैं मालाबार हिल्स के बारे में। पुरानी हिल्स है, इतनी पुरानी हिल्स है कि ऐसी जगह पूरे अर्थ पर कहीं भी नहीं है। मालाबार की गुफाएँ इन्हीं हिल्स में हैं। हर गुफा के अंदर मैन मेड एंट्रेंस टनल है, जो आगे जाकर एक बहुत ही सर्कुलर चैम्बर में खुलती है, बहुत ही बड़े सर्कुलर चैम्बर में खुलती है। यहाँ पर एक जैसी दिखने वाली बहुत सारी गुफाएँ हैं, एक तरह से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कीव्स हैं। वहाँ दूसरी तरफ एडेला, वो बेचैन हुए जा रही थी रियल इंडिया देखने के लिए। अजीज़ के साथ घूमने, रियल इंडिया देखने जाना चाहती थी। उसने बोला कि इंडियंस कितने भुलक्कड़ होते हैं। अजीज़ ने मुझसे वादा किया था कि वो मुझे मालाबार्स की केव्स दिखाएगा। किसी वहाँ पर खड़े इंडियन ने ये बात सुन ली एडेला की, और ये बात कैसे ना कैसे करके अजीज़ तक पहुँच गई। उसे जब पता चला कि इंग्लैंड की औरतें किस तरह से उस पर गुस्सा हैं, तो अजीज़ ने सोचा कि मुझे दिखाना चाहिए इनको मालाबार की गुफाएँ। तो प्लान बना Aziz, mister Moore, Adela, mister Fielding और प्रोफेसर गोडबोले, ये सब मिलकर मालाबार की केव्स देखने जाएंगे। और यहाँ पर इन दोनों अंग्रेज़ औरतों, एडेला और मिसेस मूर, इन दोनों की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, सारी जिम्मेदारी मिस्टर फील्डिंग ले रहे हैं। ट्रिप प्लान हो गई, ट्रेन से जाना था, स्टेशन पर सारे पहुंच गए, लेकिन दो जने अभी भी नहीं आए थे, मिस्टर फील्डिंग और प्रोफेसर गोडबोले। एडेला के साथ में रॉनी ने एक बंदा उसका ख्याल रखने के लिए भेजा था जिसका नाम था एंटनी। ठीक है, ट्रेन छूटने लगी, लेकिन मिस्टर फील्डिंग और गोडबोले अभी तक नहीं आए थे। आखिर ट्रेन चलने लगी। अजीज़ को डर लगने लगा कि पूरी ट्रिप खराब हो जाएगी। आखिर मिस्टर फील्डिंग और प्रोफेसर गोडबोले दोनों बहुत कोशिशों के बाद पहुंच गए, लेकिन ट्रेन वो पकड़ नहीं सके। आखिरी मोमेंट तक वो पकड़ नहीं सके। अजीज़ बहुत दुखी हो गया कि पूरी ट्रिप खराब हो गई, लेकिन मिसेस मूर बोली कोई बात नहीं। एडेला भी उसे समझाने लगी कि हम लोग घूम लेंगे। अब सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अजीज़ पर है इनको घुमाने की। अपनी इन दोनों गेस्ट को मालाबार की केव्स दिखाए। अब ट्रेन के सफ़र में मिसेस मूर की तबीयत वैसे ही बिगड़ने लगी, अभी से बिगड़ने लगी, और सुबह होते होते ये लोग मालाबार केव्स तक पहुंच गए। सूरज उगने का इनको इंतज़ार था कि बहुत ही अच्छा सनराइज़ होगा, लेकिन सूरज होगा एकदम डल सा, जिसे देख करके इन दोनों लेडीज़ की एक्साइटमेंट ख़त्म हो गई। इससे अच्छा तो सनराइज़ हमारे इंग्लैंड में ही होता है, ये सोचने लगी। अजीज़ ने लेडीज़ को कहा कि आप लोग अपना सर ढक लो, गर्मी बहुत पड़ रही है। वाकई गर्मी बहुत थी। वो ट्रेन से उतरे और एक पेड़ की टहनी को देख करके ये लोग डर गए, डर गए कि ये कोई ब्लैक कोबरा है। कुल मिलाकर के उस जगह पर कुछ भी एक्साइटिंग नहीं था। इसके बाद ये हाथी पर बैठकर मालाबार केव्स पर पहुंचे। वहाँ पर भी कुछ खास नहीं था। अजीज़ भी कुछ खास जानता नहीं था इसके बारे में, तो उन्होंने एक गाइड कर लिया। ज़रा खुद क्या बताता, प्रोफेसर गोडबोले होते तो शायद बता भी देते, अच्छा होता।
फिर वो मिसेस मूर से मुस्लिम मुग़ल राजाओं की बातें करने लगा कि एक अकबर जो है एक अच्छा राजा नहीं था, वो सबको यूनाइट करना चाहता था। अलग अलग कल्चर्स को अलग अलग ही रहने दो, ऐसा बोलता है वो। अज़ीज़ यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही रिलीजियस पर्सन है। इसके बाद ये लोग एक बड़ी सी ब्लैक टनल में घुसे जहाँ चारों तरफ़ डार्कनेस थी। फिर उस केव में भीड़ बढ़ने लगी, जिससे मिसेस मूर का दम घुटने लगा, वो बेहोशी से फील करने लगी, तभी उनके चेहरे पर आकर कुछ टकराया। अंधेरे में पता तो चला नहीं। इस केव में जाने के बाद से उनकी हिम्मत नहीं थी कि अब वो दूसरी केव्स में जा सके। उनका एक दम घुट रहा था, ऊपर से उनको कुछ डरावना सा फील हो रहा था। इसलिए उन्होंने कहा, मैं तो बाहर बैठूँगी, तुम लोग जाओ, मेरी तो हिम्मत नहीं है बाबा। वो बाहर बैठ गई और अपने बच्चों को लेटर लिखने लगी, है ना? फिर इसके बाद में एडेला ने बहुत कोशिश की उनको ले जाने की, लेकिन वो नहीं मानी। इसके बाद अज़ीज़ और एडेला अपने गाइड के साथ में दूसरी छोटी छोटी केव्स में गए। ज़्यादा तो कुछ खास नहीं लगा इनको वहाँ पे भी। अज़ीज़ तो भूल ही गया कि अपने मेहमानों को खाना भी खिलाना होता है। एडेला को ये चिंता खाई जा रही थी कि शादी के बाद उसका क्या होगा। रानी से वो प्यार भी नहीं करती और एंगेजमेंट अब टूट नहीं सकती। उसने अज़ीज़ से पूछा, क्या तुम्हारी शादी हो गई? अज़ीज़ ने बताया हाँ लेकिन उसने ये नहीं बताया कि उसकी बीवी की, उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी है। फिर उसने पूछा, तुम्हारी कितनी वाइफ्स हैं? बस ये सवाल अज़ीज़ को शॉक कर गया कि ये सवाल क्या पूछा इसने। क्या आज के टाइम पे ये सवाल पूछना सही है? बस एडिला ने ये सवाल पूछकर उसे गुस्सा दिला दिया तो वो अलग जाके खड़ा हो गया। अब अज़ीज़ को एडिला ने एक अजीब सा सवाल पूछकर गुस्सा दिला दिया था। कुछ देर तक वो गुफा में रहा, किसी से कोई बात नहीं की। थोड़ी देर बाद जब वो गुफा से बाहर आया तो उसने देखा कि गाइड अकेला खड़ा था। उसने पूछा, एडिला कहाँ गई? इसने ढूँढने की कोशिश की, लेकिन गाइड बोला कि मैडम गुफा में गई थी। इसके बाद पता नहीं। अज़ीज़ को गाइड पर गुस्सा आया, उसने गाइड को फटकारा कि तुमसे मेहमानों का ख्याल नहीं रखा जाता, बेवकूफ़ कहीं के। गाइड चिल्ला चिल्ला के एडेला को पुकारने लगा, एडेला मैडम एडेला मैडम, ढूँढने की कोशिश की, लेकिन अज़ीज़ पैनिक हो गया। यही फ्रस्ट्रेशन में आकर के अज़ीज़ ने गाइड को थप्पड़ लगा दी। उसने गाइड को तमाचा जड़ दिया, गाइड वहाँ से भाग गया। अज़ीज़ को लगने लगा कि अब उसका करियर, लाइफ वगैरह सब कुछ ख़त्म। तभी इसकी नज़र पड़ी एडेला पर। एडेला कहाँ थी? नीचे, बॉटम ऑफ द हिल, नीचे पहुँच चुकी थी और ये ऊपर खड़ा उसको देख रहा था। उसने देखा कि एडेला कार के पास खड़ी किसी लेडी से बात कर रही। फिर वहीं खड़े खड़े अज़ीज़ की नज़र पड़ी एडेला के चश्मे पर, जो कि केव की एंट्रेंस पर टूटा हुआ पड़ा था। उसने चश्मा उठाया, अपनी जेब में डाला और वापस नीचे की तरफ अपने कैंप की तरफ लौटा। उसने क्या देखा, मिस्टर फील्डिंग भी वहाँ पर आ चुके थे। वो कार से यहाँ पर आए थे। जिस कार से वो यहाँ पर आए थे, यहाँ पर इनको पता चला कि उसी कार से एडेला वापस घर चली गई है, बिना किसी को बताए। अज़ीज़ को थोड़ा सा अजीब लगा कि बिना किसी को बताए क्यों चली गई, लेकिन फिर भी वो खुश था कि कम से कम मिस्टर फील्डिंग तो यहाँ पर आ गए।
मिस्टर फील्डिंग को मामला कुछ अजीब सा लगा, सही नहीं लग रहा था कि एडिला ऐसे इमीडिएटली कैसे चली गई, जबकि ये अजीज़ अभी भी यही सोच रहा था कि एडिला मुझसे ऐसा क्यों पूछ रही थी कि तुम्हारी कितनी वाइफ्स हैं। मिस्टर फील्डिंग ने पूछा, अजीज़ सच सच बताओ कि ऊपर ऐसा क्या हुआ जो एडिला इस तरह से भाग गई। लेकिन अजीज़ ने सच नहीं बताया कि उसने मेरी वाइफ्स के बारे में पूछ लिया था, इसलिए मुझे मैं, मैंने उसको अकेला छोड़ दिया था। फिर मिस्टर फील्डिंग बोले कि इस तरह से तुम्हारी इंसल्ट नहीं करनी चाहिए थी अजीज़ उसको। शाम के वक्त ये हाथी पर बैठकर ट्रेन के पास पहुँचे। मिस्टर फील्डिंग ने पूछा, अजीज़ कितने पैसे खर्च हो गए आज तुम्हारे पूरे दिन में? अजीज़ बोला, लगभग सौ रुपये। खैर अब ये पैसे सौ रुपये तो इसको मिल जाएंगे अजीज़ को, लेकिन अजीज़ ने इससे ज़्यादा ही पैसे खर्च किए हैं अपने मेहमानों के लिए, वो बता नहीं रहा। पर ठीक है, ऐसे ही ट्रेन में बैठे बैठे मिसेस मूर, अजीज़ और मिस्टर फील्डिंग सब पहुंच गए वापस चंद्रपुर। लेकिन वहां पर पहुंचते ही, स्टेशन पर उतरते ही पुलिस वालों ने अजीज़ को गिरफ्तार कर लिया, अरेस्ट कर लिया। देखते ही अजीज़ तो पैनिक हो गया, वो ट्रेन के दूसरे दरवाजे से भागना चाहता था, लेकिन मिस्टर फील्डिंग ने उसे पकड़ लिया, उसे शांत करवाया और कहा कि पुलिस के साथ कोऑपरेट करो, हुआ क्या है पहले ये जान लेते हैं। पुलिस वाले अजीज़ को तो ले गए, लेकिन पीछे से मिस्टर फील्डिंग को बताया गया कि अजीज़ ने अकेले में वहाँ पर माराबार गुफाओं में मिस एडेला के साथ में बदतमीज़ी करने की, सेक्सुअली असॉल्ट करने की कोशिश की है। मिस्टर फील्डिंग समझ गए कि कुछ गलतफहमी हुई है। तब उन्हें पता चला कि एडिला ने खुद अजीज़ के खिलाफ ये कंप्लेंट फाइल की है। मिस्टर फील्डिंग बोले, एडिला पागल हो गई है, अजीज़ ने ऐसा कुछ नहीं किया है, मैं जानता हूँ अजीज़ को, वो ऐसा नहीं कर सकता। तो मिस्टर फील्डिंग से पूछा गया कि आपका वो कौन लगता है जो आप उसकी साइड ले रहे हो? देखिए मिस्टर फील्डिंग, वो एक इंडियन है और हमारी इंग्लैंड की लेडी के साथ में उसने ऐसा कुछ करने की कोशिश की है, अब वो बचेगा नहीं। वहीं अजीज़ जेल में पड़ा पड़ा रोने लगा। पुलिस सुपरिटेंडेंट ने उसे पहचाना, अरे तुम तो डॉक्टर हो ना, अरे तुमने ऐसा क्यों किया? अरे मैं तो भूल ही गया, तुम इंडियन भी तो हो डॉक्टर होने के साथ साथ, इंडियंस के तो नेचर में ही होता है क्राइम करना, तुम्हारी भी गलती क्या है? तभी मिस्टर फील्डिंग वहाँ पर आए। पुलिस सुपरिटेंडेंट ने उनसे कहा कि मिस एडिला ने बयान दिया है कि अजीज़ के साथ उनकी हाथापाई हुई थी केव के अंदर, तब उनका चश्मा टूट गया। चश्मा हमें अजीज़ की पॉकेट में से मिला है, जेब में से मिला है, और ये एविडेंस अजीज़ के खिलाफ है। मिस्टर फील्डिंग को समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, क्या हुआ क्या है, लेकिन इतना श्योर थे वो कि अजीज़ ने कुछ नहीं किया। पुलिस वालों ने जो भी एविडेंस इकट्ठे किए उनमें यह भी सामने आया है कि जिस कार में बैठकर एडिला आई थी उस कार की मालकिन ने भी देखा था कि एडिला ऊपर से मारावार केव से डरी डरी नीचे उतरी हैं, शायद उसके साथ कुछ हुआ होगा। मिस्टर फील्डिंग ने कहा कि मैं एक बार खुद एडिला से मिलकर ये चीज़ को कंफर्म करना चाहता हूँ कि अजीज़ और उसके बीच में कुछ हुआ भी है या नहीं। लेकिन ऑफिसर बोले कि हम आपको उनसे मिलने की परमिशन नहीं दे सकते क्योंकि वो मिलने की कंडीशन में नहीं है, वो बीमार है। मिस्टर फील्डिंग को पता नहीं क्यों अभी भी लग रहा था कि एडेला पगला गई है और अज़ीज़ निर्दोष है। सुपरिटेंडेंट बोला कि ये इंडियंस हैं, अरे हमारे यहाँ के जो क्रिमिनल्स होते हैं ना, उनकी साइकोलॉजी अलग होती है, इनकी साइकोलॉजी अलग होती है, आप समझ नहीं रहे। लेकिन मिस्टर फील्डिंग तो एक बार खुद एडेला से मिलकर कंफर्म करना चाहते थे। अभी चीज़ें कंट्रोल में हैं तो रख लो, कंट्रोल में नहीं तो इससे, इसके बाद क्या है, चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी, ऐसा मिस्टर फील्डिंग को लग रहा था। अंग्रेज़ों को समझ में नहीं आ रहा था कि एक हमारा आदमी इन इंडियंस की साइड क्यों ले रहा है। वो लोग मिस्टर फील्डिंग को कोशिश ही नहीं करने दे रहे थे कि वो अजीज़ को बचा सके। पुलिस ऑफिसर्स को अजीज़ के घर में से, उसके ड्रावर्स में से किसी औरत की फ़ोटो मिली है। मिस्टर फील्डिंग ने कहा कि ये अजीज़ की गुजरी हुई वाइफ की फ़ोटो है, लेकिन ऑफिसर्स ने फील्डिंग की बात नहीं मानी। इस पर मिस्टर फील्डिंग ने अजीज़ के दोस्तों से भी बात करने की कोशिश की, लेकिन वो लोग भी मिस्टर फील्डिंग को खुद से अलग मान रहे थे। उन दोस्तों ने अजीज़ को बचाने के लिए एक फेमस लॉयर किया था, अमृत राव नाम का। अब फील्डिंग तो बेचारे फंस गए थे कि किसकी साइड लूँ, सब लोग इनके खिलाफ हो चुके थे, इनके खुद के लोग भी और इंडियंस भी इसके, इनके खिलाफ हो चुके थे। इनका सारा ध्यान अजीज़ की तरफ था, इनका अपने जो पढ़ाते थे बच्चों को उसमें भी ध्यान नहीं था। अब बड़ी मुश्किल से मिस्टर फील्डिंग को मौका मिला कि वो जेल में जाकर के कम से कम अजीज़ से मिल सके, लेकिन जब ये अजीज़ के पास गए उससे मिलने, तो वो इन्हीं पर चिल्लाने लगा, इल्ज़ाम लगाने लगा कि मैं इस मुश्किल सिचुएशन में हूँ और आप मेरा कोई साथ नहीं दे रहे, आपने भी मेरा साथ छोड़ दिया। इसको क्या पता कि बाहर मिस्टर फील्डिंग कितनी कोशिशें कर रहे हैं इसको बचाने के लिए। अब मिस्टर फील्डिंग सोचते हैं कि अब एक ही इंसान है जिससे मिलकर सारी बातें क्लियर होगी, वो है एडेला, जिसके साथ ये सब कुछ हुआ है। तो ठीक है, अब सारे अंग्रेज़ एक हो गए कि हमारे देश की औरत के साथ ऐसा हुआ है तो उसे न्याय दिलवाना है। ऐसे तो हमारे जो बीवी बच्चे हैं वो इन इंडियंस से सेफ कहाँ है बताओ। तो इन लोगों ने अपनी एक कहानी बना दी कि अजीज़ ने मालाबार केव्स जाने का प्लान बनाया था, उसकी सब साजिश थी। उसने एडेला के बॉडीगार्ड को रिश्वत दे के खिला करके उससे बाहर कर दिया, केव से बाहर कर दिया, और गोडबोले को रिश्वत दे करके मिस्टर फील्डिंग को लेट करवा दिया ट्रेन पकड़ने से। मिसेस मूर को भी जो केव में घुटन हुई थी वो भी अजीज़ का प्लान था ताकि ये अकेला रह करके इसका एडवांटेज ले सके एडेला का। क्लब में ये सब बातें हो रही थी तो मिस्टर फील्डिंग भी वहीं क्लब में बैठे हुए थे। वो गुस्सा हो गए कि इससे तुम लोग एक नहीं बल्कि बहुत सारे इंडियंस की इंसल्ट कर रहे हो, सब क्यों साथ देंगे अजीज़ का अगर अजीज़ ने ऐसा किया है तो। तभी वहाँ पर रॉनी आ गया। अब मिस्टर फील्डिंग की इस रॉनी से भी बहस हो गई और इसके साथियों से भी, काफ़ी सारे लोगों से बहस हो गई कि तुम क्यों एक बेचारे इंसान को फंसा रहे हो सारे के सारे मिलकर। अब मिस्टर फील्डिंग अजीज़ के दोस्तों का सपोर्ट करना तो चाहते थे उसको छुड़वाने के लिए, वो करने लगे जैसे तैसे अपनी तरफ से हो सका। अब ये बात सच है कि एडेला के साथ में उस गुफा में उस दिन कोई आदमी तो था उसके पीछे, लेकिन वो ये श्योर नहीं है कि वो अजीज़ ही था।
एक बात और कि उस आदमी ने एडिला को छुआ तक नहीं था। वो पीछे ज़रूर था एडिला के, लेकिन उस आदमी ने छुआ तक नहीं था। अब केस चलने वाला है, ट्रायल चलने वाला है, केस में होगा इंडियन जज, और इसमें अंग्रेज़ कुछ नहीं कर सकते थे कि जज इंडियन क्यों रखा, वो तो अजीज़ का सपोर्ट ही करेगा ना। ठीक है, अब रोनी की जो माँ है मिसेस मूर, वो खुद एडिला पर ध्यान नहीं दे रही। क्यों? क्योंकि उसे भी पता है कि एडिला ने गलत किया है, क्योंकि वो भी जानती है कि एडिला गलत है, एक मासूम को फंसाकर गलत किया है, और ये पाप हमेशा एडिला के साथ रहेगा। मिसेस मूर कहती है कि मैं इंडिया छोड़कर जा रही हूँ, मुझे जाना है। एडिला रोने लगी कि सब मुझे गलत समझ रहे हैं। तो रोनी ने उससे अपनी माँ के बिहेवियर के लिए माफ़ी मांगी कि मेरी माँ ऐसे ही बोलती रहती है, तुमको तो पता ही है ना। लेकिन अब एडिला को भी एहसास होने लगा है कि उससे गलती हुई है, कि उसने अजीज़ इनोसेंट है और उसको फंसा करके उसने गलती कर दी है। इससे रोनी गुस्सा हो गया कि अब एडिला भी उसको इनोसेंट मान रही है अजीज़ को, और वो सोचने लगा कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इसकी माँ को, मिसेस मूर को इंडिया छोड़कर इंग्लैंड वापस चले जाना चाहिए। और इसने अपनी माँ का वापस लौटने का सारा इंतज़ाम कर दिया, सारा बंदोबस्त कर दिया। टिकट नहीं हो रही थी, लेकिन कैसे भी इसने टिकट करवाई और इसकी माँ वापस लौट गई इंग्लैंड। रॉनी ने कैसे ना कैसे बंदोबस्त कर लिया अपनी माँ मिसेस मूर को वापस इंग्लैंड भिजवाने का, क्योंकि कल को उसकी माँ मिसेस मूर उसके लिए खतरा बन सकती थी, ताकि जब अजीज़ का जब ट्रायल शुरू हो तो उसकी माँ एविडेंस बनकर उस इंडियन अजीज़ के सपोर्ट में गवाही ना दे। ठीक है, तो इस रॉनी ने अपनी माँ को भेज दिया इंग्लैंड वापस, जबकि एडिला यहीं पर मौजूद थी, क्योंकि उसे ट्रायल में बताना था कि आखिर उस दिन हुआ क्या था उस केव में, उस गुफा में, मालाबार की गुफा में। वो पहुंची कार में बैठकर कोर्ट हाउस। वहाँ पर जब कोर्ट हाउस पहुंची तो कुछ इंडियन बच्चे इसकी कार पर पत्थर फेंकने लगे। इंडियंस चिल्लाने लगे कि अंग्रेज डरपोक होते हैं। कुछ इंडियन वर्कर्स ने स्ट्राइक शुरू कर दी। एक मुस्लिम औरत थी, उसने तो शपथ ले ली कि तब तक भूखी रहूंगी जब तक अजीज़ को न्याय नहीं मिल जाता। सारे अंग्रेज सोच रहे थे कि ये सब किया धरा फील्डिंग का है, धोखेबाज कहीं का। एडिला ये सब देखकर और ज़्यादा घबराने लगी। ट्रायल शुरू हुआ, अजीज़ को गिल्टी साबित करने की पूरी कोशिशें की जाने लगी। वकील बोल रहा था कि ये सब नेचर का रूल है जज साहब, कि काले लोग गोरों की तरफ अट्रैक्ट होते चले जाते हैं। फिर इंडियन लोग चिल्लाने लगे कि एडिला इतनी भी कोई खूबसूरत नहीं है जो अजीज़ उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, अजीज़ तो खुद एडिला से बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एडिला को ये सब सुन करके बहुत अफसोस हुआ। उसने भीड़ को देखा, फिर अजीज़ को देखा। एक बार फिर इसे कोर्ट रूम में लगा कि इससे कोई गलती हुई है। फील्डिंग उसी भीड़ में खड़े हुए थे। अपने दिमाग पर जोर देने के बाद एडिला ने कहा कि नहीं, कोर्ट रूम में उसने डिक्लेयर कर दिया कि नहीं, अजीज़ उस दिन मेरे पीछे पीछे गुफा में नहीं आया था, मुझसे गलती हो गई।
अंग्रेज़ों ने कोशिश की ये साबित करने की कि एडेला बीमार है और बीमारी में वो कुछ भी बोल रही है। लेकिन जब एडेला ने ही सारे चार्जेस वापस ले लिए तो कोई केस ही नहीं बनता। अज़ीज़ को फ्री कर दिया गया। जज तो था ही इंडियन। तो अज़ीज़ को फ्री कर दिया गया। अज़ीज़ ये सुनते ही वहीं पर बेहोश हो गया और सारे इंडियंस खुशी से नाचने लगे। अब अंग्रेज़ों की शामत आनी थी। अंग्रेज़ बचते बचाते कोर्ट रूम से चले गए। कोर्ट रूम पूरा खाली हो गया। इसके बाद एडला एडिला से तो उसके खुद के अंग्रेज़ दोस्तों ने बात करना बंद कर दी। सारे अंग्रेज़ों ने बात करना बंद कर दी कि इसने कोर्ट रूम में जाकर के हमारी बेइज्जती करवाई, केस वापस ले लिए। इंडियंस तो थे ही इसके अगेंस्ट कि इसने चार्ज क्यों लगाया हमारे इंडियन आदमी के खिलाफ जब उसने कुछ किया ही नहीं है तो। तो इंडियंस भी खिलाफ हो गए, अंग्रेज़ भी खिलाफ हो गए। अब इंडिया में रहना इसका बहुत मुश्किल हो गया था। इस मुश्किल टाइम में एक ही बंदे ने एडेला का सपोर्ट किया, एडेला का साथ दिया। वो बंदा था मिस्टर फील्डिंग। उसने एडेला से कहा कि ये लोग तुम्हें मार डालेंगे, मेरे साथ में रहो। इस चीज़ को देखकर इंडियंस बोले कि सारे अंग्रेज़ एक दूसरे से चिपके रहते हैं, एक दूसरे के बारे में ही सोचते हैं, हम इंडियंस के बारे में ये कभी नहीं सोचते। फील्डिंग एडेला से इतनी सिंपैथी क्यों दिखा रहा है, जबकि वो गलत थी। फील्डिंग ने एडेला को रहने के लिए अपने कॉलेज में रूम दिया, खाना दिया। वो फील्डिंग के साथ में रहने लगी। फील्डिंग ने पूरा सपोर्ट किया इसे। वहाँ अजीज़ जो अभी केस जीत चुका था, उसको जब ये बात पता चली तो ऑफकोर्स उसे अपनी जीत की कुछ खास खुशी नहीं हुई। उसे लग रहा था कि इन अंग्रेज़ों के सामने हमारी बात की कोई औकात नहीं होती, हम अगर सच भी बोल रहे हैं तो इनको झूठ लगता है। मैं जब चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा था कि मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया, तो किसी ने नहीं माना। जब उस औरत ने कह दिया कि मैंने इसने कुछ नहीं किया तो सबने मान लिया। तो वो खुद को इन्फीरियर सा फील करने लगा कि हम इंडियंस की कोई औकात है या नहीं। फील्डिंग वहाँ पर एडेला को पूरा सपोर्ट कर रहे थे और उसे समझाने की कोशिश कर रहे थे कि तुम्हारी कोई गलती नहीं है। गुफाओं में जो तुमने आवाज़ सुनी गूंजती हुई, उससे तुम्हें हेलुसिनेशन हुआ होगा या फिर किसी और आदमी ने आकर तुम्हें छेड़ा होगा। अजीज़ वो नहीं था। फील्डिंग को इस लड़की से सिंपैथी होने लगी थी। एडला को भी एहसास होने लगा था कि उसने अजीज़ को बहुत परेशान किया है। अब इंडियंस तो इंडियंस, अंग्रेज़ों को भी इस लेडी से, इस एडला से डर लगने लगा था। पता है क्यों? ये कैसी औरत है, पता नहीं कब किसको फंसा दे। इंडियंस तो इसे कभी माफ़ नहीं करेंगे, अब इसके लोग भी इसे कभी माफ़ नहीं करेंगे। तभी बीच में एक बुरी खबर आती है इसी कहानी में कि रॉनी की माँ मिसेस मूर, उनको जब इंग्लैंड भेजा गया, वो इंग्लैंड जाने वाले जहाज़ में गुजर गई। लोग कहने लगे कि देखा, रॉनी को इसके पापों की सज़ा मिली है। एडला पर भी कोर्ट ने कोर्ट का टाइम ख़राब करने के लिए चार्ज लगाया बीस हज़ार रुपये, जिसमें से कुछ पैसे अजीज़ को भी दिए जाएंगे। ये एक बहुत बड़ा अमाउंट था। एडला तो क्या रॉनी भी पे नहीं कर सकता।
अज़ीज़ तो अब पूरी तरह से एंटी ब्रिटिश हो चुका था कि ये ब्रिटिशर्स अच्छे लोग नहीं हैं। इन अंग्रेज़ों से और ख़ासकर उस एडला से तो ज़रूर पैसे वसूलने चाहिए, उस बदसूरत एडला से। वो बदसूरत बोलता था एडला को। फील्डिंग को बड़ी हैरानी हुई कि कोर्ट ने इतना बड़ा अमाउंट का चार्ज लगाया इस पर, एडला पर, ये कहाँ से चुकाएगी? तो इसने जा करके अज़ीज़ को समझाया कि एडला पर ये चार्ज मत लगने दो, दया दिखाओ थोड़ी सी। तो अज़ीज़ बोला, जब तक वो बदसूरत औरत एडला मुझसे आकर माफ़ी नहीं मांगेगी, तब तक मैं माफ़ नहीं करूँगा, तब तक ये चार्ज नहीं हटाऊँगा। अब आप सोचोगे ये अज़ीज़ तो बहुत अच्छा आदमी था, ऐसा कब से हो गया? जेल में जाने के बाद ये ऐसा हो गया। रॉनी ने एडला से अपनी एंगेजमेंट तोड़ दी इस टाइम तक। एडला बिल्कुल अकेली हो गई थी। एडला ने डिसाइड किया कि अब मैं।